नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले वीडियो अपलोड की थी, मैंने बताया था उसमें बेसिक इन्फॉर्मेशन, ऐसा कॉलेज है, कैसा कॉलेज है, आपको करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, टोटल फीस स्ट्रक्चर क्या थी, टोटल सीट क्या थी। अब दोस्तों मैं आपको इसमें बताऊंगा कि क्या कट ऑफ जाने की संभावना है, क्या कितने नंबर तक आपको सीट मिल जाएगी, अगर आपका सिलेक्शन हो रहा है तो भी अच्छा है, नहीं हो रहा तो क्या करें, भविष्य में रिपीट करना है, ड्रॉप लेना है, जो भी इससे संबंधित महत्वपूर्ण तमाम जानकारी हैं वो पाने के लिए आप इस वीडियो को दोस्तों अंत तक देखें, ये आपको बहुत हेल्पफुल होगी। हम्म जैसा कि आप दोस्तों जानते हो, नीट का रिजल्ट आ चुका है और आपको पता ही है कि इस बार की कट ऑफ आसमान छू गई है। जो सारे आंकड़े थे, सारे यूट्यूबर्स बता रहे थे, ये बता रहे थे, स्पेशलिस्ट थे, सारे फेल हो चुके हैं। और हाँ, मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता देता हूँ, जिन स्टूडेंटों ने 31 मार्च से पहले पहले रजिस्ट्रेशन करा दिया, एक बार और गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली ने अपनी साइट पर खोला, उसकी 18 तारीख लास्ट डेट है शाम को 5 बजे तक, उससे पहले पहले और करा दें। उस टाइम आपके बारह सौ रुपये में हुआ था, हज़ार रुपये और आपको खर्च करने पड़ेंगे और करा दें, क्योंकि आपके कितने भी अच्छे मार्क्स हो या नंबर हो, अगर आपने वो रजिस्ट्रेशन नहीं कराया दोबारा से काउंसलिंग का, तो दोस्तों आपकी फर्स्ट रैंक भी होगी ना ऑल इंडिया में, तो आप इस कॉलेज में जाने के लिए एलिजिबल नहीं होगे। मेरे एक्चुअली यहाँ नेट नहीं आ पा रहा, मैं वीडियो सुबह से अपलोड नहीं कर पाया, इतने पेरेंट्स और स्टूडेंट के फ़ोन आ रहे हैं। मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ कि मैं आपको इन्फॉर्मेशन नहीं, देखो हर आदमी से बात करना और मैसेज का रिप्लाई देना इम्पॉसिबल है, लेकिन फिर भी आप 18 तारीख से पहले ये मत खुश हो कि 31 मार्च तक हमने रजिस्ट्रेशन करा दिया। एक बार वो तो रजिस्ट्रेशन अलग था, ये काउंसलिंग का अलग सिस्टम है, हज़ार रुपये खर्चा आएगा। और जिन्होंने उस टाइम नहीं कराया और वो रह चुके हैं कि हमारा उस टाइम नहीं हुआ, तो एक बार और मौका दिया, लास्ट डेट कल है, किसी भी हालत में पहुंच जाओ, अदरवाइज आपकी कोई सुनवाई नहीं होगी, आपके सीट छीन ली जाएगी किसी दूसरे द्वारा। तो दोस्तों अब मैं वीडियो पर आता हूँ। जैसा कि आपको पता है कि इस बार टॉपर 720 नंबर पर दो लड़के एक लड़की थी, उड़ीसा और दिल्ली की। 700 से और 720 के बीच में पचासी बच्चे थे, जबकि पहले तो टॉपर ही 700 जाते थे, 701 हाईएस्ट था इससे पहले, वरना 600 की लाइन में ही टॉपर हुआ करते थे। 660 तक 2400 रैंक है, वहीं 650 तक 3600 रैंक है। वहीं बात करते हैं दोस्तों 640 तक 6000 रैंक है, 630 तक पचासी सौ रैंक है, 620 नंबर तक 11500 रैंक है, 610 नंबर तक 15000 रैंक है, 600 नंबर पे 20000 रैंक है। तो दोस्तों मैं यहीं रुकता हूँ, 600 नंबर पे 20000 रैंक है। देखो मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बताता हूँ कि अपन किसी भी चीज़ की कट ऑफ देखने के लिए या कितना कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, लास्ट टेन ईयर के डाटा चेक करते हैं। तो 2008 से कॉलेज की शुरुआत हुई, तब से लेके अब तक के मैं आपको डाटा बता देता हूँ कि इसमें देखो हर बार का रिजल्ट कट ऑफ अलग अलग रहती है, डिपेंड करता है स्टूडेंट कि कितने, इसके अलावा कितनों ने पेपर दिया नहीं दिया, पेपर का लेवल क्या था, ये था वो था।
तो मैंने एक बार दोस्तों एनालिसिस किया है लास्ट ईयर्स के कट ऑफ देखने के बाद कि जिन्हीं स्टूडेंटों को कॉलेज मिला है जिनकी रैंक बीस हज़ार के अंदर है, एक बार इक्कीस हज़ार दो सौ के समथिंग मिल गया था, लेकिन लास्ट अगर देखें तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ, इसे अठारह हज़ार पाँच सौ, मतलब बीस हज़ार पे आप एक मतलब वो मानिए इसकी रेड लाइन। अगर आपके 600 से ऊपर नंबर है और आपकी बीस हज़ार के अंदर रैंक है तो आप अपने आप को सुरक्षित समझें। लेकिन दोस्तों एक बात और बता दें, पाँच सौ नब्बे नंबर पे भी चौबीस हज़ार रैंक है। अगर आप यहाँ तक भी आ रहे हो तो आप रेस में हो, क्योंकि इस बार कई कॉलेज नए खुले हैं और या फिर कोई कई बार ऐसा लक हो जाता है कि चौबीस हज़ार तक ऐसे कम स्टूडेंट हों जिनके आर्मी में मतलब इसने जो क्राइटेरिया दे रखी है शर्तें उसमें कम बच्चे हों, तो आप चौबीस हज़ार पच्चीस हज़ार तक लास्ट मानिए कि आपका हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको तीस बत्तीस हज़ार तक कॉलेज मिल जाता है तो वो भगवान की कृपा होगी, बट नियम ऐसा और एनालिसिस हमें नहीं कहता कि आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो दोस्तों आप अपने आप को सुरक्षित समझें और अपने नंबरों पे ऐसे ध्यान ना दें कि ए, क्या नाम है इतनी जाएगी, पिछली बार पाँच सौ पचपन गई थी, इस बार पाँच सौ अट्ठावन चली जाएगी, सत्तावन, पाँच सौ साठ, सत्तर, ये कुछ नहीं है, बिल्कुल गलत बात है। रैंक मायने रखेगी। इस बार रैंक इतनी हाई फाई गई है कि कोई सोच भी नहीं सकता। तो दोस्तों ये मैंने आपको रैंक की बात बता दी है। अब फीस आपकी लगभग पाँच लाख रुपए लगेगी और पाँच लाख रुपए मुझे पता है जो वीडियो देख रहे हैं आराम से अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि वरना फिर वो वीडियो ही नहीं देखते। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं दोस्तों, अब देखो सब इसी पे चर्चा करते हैं, होगा होगा होगा, हमारे बच्चे का हो जाए, नहीं होगा, मैं उनके लिए भी दो मिनट का टाइम निकाल के बताता हूँ। मैंने वैसे देखो अपना व्हाट्सएप पे पहला वाला नंबर दे रखा है, आप इस पर फ़ोन करके अगर आप उदास हो, आपको ड्रॉप लेना है, सर क्या करें, इतने नंबर हैं, क्या एक चांस और लें, तो आप इस पर मैसेज कर सकते हैं या कॉल कर लो अगर आप ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो रहे हो या अगर आप मतलब अपने आप को नहीं संभाल पा रहे या डीमोटिवेट हो रहे हो। तो देखो ये कंफर्म नहीं है आपके पाँच सौ अस्सी, सत्तर, साठ, पैंसठ नंबर जितने भी आए साढ़े पाँच सौ से ऊपर, तो आप भी कहीं ना कहीं आप में टैलेंट है, लेकिन अब आपका नंबर नहीं आया, आपसे और लोगों की तैयारी अच्छी थी तो इसके कारण हो सकता है। वरना आप अपने आप को ये मत सोचो कि हम नकारा हैं या कुछ नहीं कर सकते लाइफ में, आप कुछ कर सकते हो। साढ़े पाँच सौ नंबर का भी अगर कोई बच्चा है इस पेपर में, पाँच सौ तीस पैंतीस तक भी हैं, तो वो अपने आप में कहीं ना कहीं मतलब टैलेंट रखता है। इसके अलावा दोस्तों मैं एक रास्ता और बता देता हूँ, सभी पेरेंट्सों को भी फ़ोन आ रहे हैं, उनसे एक ही बात कर रहा हूँ कि देखो आर्मी कॉलेज में अगर आपका हो रहा है तो वो तो सबसे बेस्ट है ही। इसके अलावा अब आपको डॉक्टर बनना है, अक्सर मेरे तो तीसरा ड्रॉप था, चौथा था, अगर मुझे नहीं करना तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, मेरा भी लास्ट ईयर नहीं हुआ था, मैं भी आप ही की तरह एक स्टूडेंट हूँ, ना कोई सर हूँ। तो दोस्तों देखो आर्मी कॉलेज का अभी जो खर्चा है ये पच्चीस लाख के अप्रोक्स आपका पहुँचेगा ही पहुँचेगा, इसमें कोई दोहराए नहीं है। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हमारे इतने अच्छे नंबर है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है कि अपन ड्रॉप करें तो आप ड्रॉप लो। मैं सबसे पहले आ, इसी बात का सपोर्ट करूंगा कि आप अपनी कैपेसिटी को हाँ पहचानिए और ड्रॉप लीजिए, अगर आपको लगे छः महीने में निकाल देता हूँ। लेकिन आप कितने नंबर हैं सर, चार सौ अस्सी, चार सौ नब्बे, पाँच सौ बीस, तीस, चालीस, मतलब इतने भी नंबर हैं सही नहीं ले सकता, तीन चार साल हो गए, मन नहीं करता और डॉक्टर बनना ही है। अब डॉक्टर बनने के दो रास्ते हैं, आपको ACMS नहीं मिल रहा, ACMS आप तभी ले रहे हो जब आपको गवर्नमेंट नहीं मिल रहा था। अब आप या तो प्राइवेट लो जिसकी फीस सत्तर लाख रुपए से स्टार्टिंग है, उसके अलावा एक करोड़ तक पहुंच जाएगी।
अब आपके पास एक और रास्ता सिर्फ एमबीबीएस करने का, आप विदेश चले जाओ दोस्तों। मैं खुद गया हूँ और हाँ, इतनी सस्ती 24-25 लाख रुपए में आपकी एमबीबीएस कंप्लीट हो जाएगी विद इन आपका पूरा खर्चा लगा के। और अभी क्या है, ये गवर्नमेंट ने एक अच्छा नियम कर दिया। पहले क्या था कि बाहर जाने वाले बच्चे को एक नेस्ट या एमसीआई के नाम से एग्जाम देना पड़ता था, उसमें 50% क्वालिफाइड बनानी पड़ती थी, तभी आपकी इंडिया में डिग्री वैलिड होती थी, तभी आपको प्रैक्टिस के लिए परमिशन मिलती थी, इंटर्नशिप होती थी। अब ये सिस्टम इस बार इंडिया ने लास्ट ईयर से सबके लिए कर दिया, जो 2022 से पास आउट जो बच्चे होंगे उन सब के लिए यही सिस्टम है। आप बाहर चले जाओ, कोई दौरा नहीं है। अरे आपका यहाँ नहीं हुआ, जस्ट सोचो आपको अगर 590 वाले को सीट मिल गई और आपके 570 पे यहाँ नहीं हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उस बच्चे से कम हो, आप उस बच्चे के बराबर ही हो। दो चार क्वेश्चन अप डाउन हो जाते हैं मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से। तो आप बाहर चले जाओ और अपनी अब नीट की तैयारी में समय और पैसा बर्बाद करने से अच्छा है आप फर्स्ट ईयर से नेक्स्ट की तैयारी करो और बाहर से इतनी गजब की ज़बरदस्त रैंक दो कि कई बार ये भी जरूरी नहीं है कि इंडिया से करने वाले सारे स्टूडेंट फर्स्ट अटैम्प्ट में वो निकाल देंगे। अब तो वही निकालेगा जो पाँच साल मेहनत करेगा। तो आपको डॉक्टर बनने का एक मैंने शॉर्टकट बता दिया है। बाकी मैं आपको एक बार और सजेस्ट कर देता हूँ, बाहर इतनी कंट्रियाँ लोग जा रहे हैं आ रहे हैं, जैसे सबसे ज़्यादा मेडिकल की तैयारी करने के लोग स्टूडेंट इंडिया में कोटा को चूज करते हैं, हालांकि सब जगह जहाँ कोचिंग चल रही है सब जगह से एडमिशन होते हैं, सब जगह से सीट निकलती हैं। ऐसी सभी कंट्रियों में बाहर जाने के लिए पहले नंबर पर कजाकिस्तान चल रहा है, आप कजाकिस्तान को चुनें। लेकिन आपके रिलेटिव वगैरह हों तो और भी कई कंट्री हैं, यूक्रेन, जॉर्जिया, इसके अलावा फिलीपींस और कई कंट्री जहाँ जा सकते हो, जो आपको मैं इस मैटर में ज़्यादा नहीं कहूँगा, आपको जो जाना जाना। लेकिन डॉक्टर बनने का इतना गलत रास्ता नहीं है दोस्तों, ये बहुत शानदार रास्ता। लेकिन क्या है, पेरेंट्स के दिमाग में एक चीज़ क्लिक हो गई कि विदेश से एमबीबीएस करेगा। अरे आप अपने और पास समाज परिवार जहाँ रह रहे हो नज़र डाल के देखो, कई लोग ऐसे हैं जो बाहर से एमबीबीएस करके आके भी सेलेक्ट हो चुके हैं और यहाँ उनकी पोस्टिंग हो गई, अपनी लाइफ को बढ़िया एंजॉय कर रहे हैं। तो दोस्तों ऐसा है, पर ये क्या अभी हमारे समाज की जैसे वो पहले थिंकिंग खराब थी ना कि लड़कियां कुछ नहीं कर सकती, ऐसे विदेश के डॉक्टर कुछ नहीं कर सकते, पता नहीं कब आदमी का दिमाग किस स्टेज पे खुल जाए और कब वो अपने आप को मतलब उस बुलंदी पर ले जाए जिसकी हम सोच भी नहीं सकते। तो आपको डॉक्टर बनने का एक रास्ता है, बाकी आपको हताश नहीं होना है। मुझे पता है सारे पेरेंट्स सारे परिवार में आज खुशी का माहौल नहीं है जो ये वीडियो देख रहे हैं, जिनके नंबर बीस हज़ार के अंदर रैंक है वही अपने आप को सेफ समझें फिलहाल तो, बाकी आगे डिसाइड करेगा कि क्या कट ऑफ जाएगी, वो आपके लक पे भी डिपेंड करेगा। तो आपको उदास नहीं होना, ज़िंदगी बार बार फिर मौका देगी और अगली बार अपन देखो अच्छी तैयारी करेंगे, जहाँ जहाँ कमी रह गई वो काम करेंगे। और अगली बार सभी मेरे से प्रॉमिस करो कि अगली बार सर हम तैयारी करेंगे छः महीने और क्या नाम है टॉप करना है हमें, और क्या नाम है गवर्नमेंट के लिए लड़ना है, अब ACMS के लिए तो लड़ना ही नहीं है। और दोस्तों मुझे पूरा विश्वास है कि मैं जानता हूँ आप सभी के पेरेंट्स आर्मी में बिलोंग करते हैं, आर्मी में फ़िलहाल हैं, और मुझे पता आर्मी के जिसके फादर आर्मी में उनके घर में कितना डिसिप्लिन रहता है, इरादे कितने मजबूत रहते हैं। तो आपको दोस्तों इस बार तगड़ी मेहनत करनी है, हिम्मत नहीं हारना है।
और अगर आप अभी भी अपने आप को संभाल नहीं पा रहे हैं तो मेरे से दस मिनट बात कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, आपके बड़े भाई की तरह हूँ, आपकी हर तरीके से हेल्प करूँगा। और दोस्तों मैं सजेस्ट यही करूँगा, अगर आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं तो ये क्या नाम वेटनरी और इसमें अपना समय बर्बाद ना करें, आयुर्वेद में ना डेंटल में इतना अगर इनकी पोस्टिंग नहीं हुई तो इतना बड़ा स्कोप है नहीं कि आप अपना कैरियर बना सको। हालांकि इनमें कैरियर बन जाते हैं, ऐसी बात भी नहीं है, पर अब दौर एमबीबीएस का चल रहा है दोस्तों, जिस चीज़ का दौर चलना चाहिए उसी पे हमको चलना चाहिए। तो दोस्तों अब काफ़ी लंबी वीडियो हो गई, मैं अब आपसे विदा चाहता हूँ। अभी नेक्स्ट वीडियो जब कभी देखता हूँ, मौका मिलता है, जब टाइम आएगा, रजिस्ट्रेशन जरूर करा देना अठारह तारीख से पहले पहले। जय हिंद, जय भारत।